चावल से जुड़ी बड़ी खबर, भारत सरकार ने अफ्रीका के लिए चावल निर्यात को दी मंजूरी। दरअसल केंद्र सरकार ने ग्लोबल साउथ तक भारत की पहुँच बनाने के लिए तीन अफ्रीकी देशों में एक लाख दस हजार टन चावल के निर्यात की इजाज़त दे दी है। ऐसा उन देशों की खाद्य सुरक्षा जरूरतों को पूरा करने में मदद करने के लिए किया गया है। भारत के विदेश व्यापार महानिदेशालय यानी डीजीएफटी द्वारा जारी एक अधिसूचना के अनुसार तंजानिया को तीस हजार टन गैर बासमती सफ़ेद चावल के निर्यात की अनुमति दे दी गई है, जबकि जिबूती को तीस हजार टन टूटे चावल और गिनी बिसाऊ को पचास हजार टन टूटे चावल के निर्यात की अनुमति दी गई है। घरेलू सप्लाई सुनिश्चित करने और मुद्रास्फीति को नियंत्रित करने के लिए 20 जुलाई 2023 से गैर बासमती सफ़ेद चावल के निर्यात पर सरकार ने प्रतिबंध लगा दिया था, लेकिन अब मित्र देशों को उनकी खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए कुछ निर्यात की अनुमति दी जा रही है। इन देशों में रूस यूक्रेन युद्ध के कारण सप्लाई बाधित हो गई है, जिससे इन पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ा है। अफ्रीकी देशों ने अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए भारत से सपोर्ट मांगा था। वे खाद्य सप्लाई की कमी और इसके कारण अनियंत्रित मुद्रास्फीति की समस्याओं से जूझ रहे हैं, जिसके चलते सरकार ने अफ्रीका के लिए चावल निर्यात को मंजूरी दी है। Bureau report, market times TV.